हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का cardekho में। और अभी हम बैठे हैं Toyota Glanza में और बात करने वाले हैं इसके infotainment experience के बारे में। इसका डिस्प्ले कैसा है, क्या फीचर्स आते हैं और ये कितना स्मूथ है, तो चलिए पता लगाते हैं। अब जैसे आप देख सकते हैं इस गाड़ी में एक 360 डिग्री कैमरा आता है। तो जब आप गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये आपको पूरा थ्री डी व्यू दिखाता है अपने आसपास का, ताकि आपको पता रहे गाड़ी चलाने से पहले कि आपके आसपास क्या चीज़ें हैं। Glanza की home screen कुछ ऐसी दिखती है। अब ये जो Glanza का facelift वर्जन आया था उसमें इस इंफोटेनमेंट यूनिट को चेंज कर दिया गया था। इस जनरेशन में, इस facelift में आपको मिलता है ये 9 इंच का डिस्प्ले और ये इसकी home screen है। अब ये तो मानना ही पड़ेगा कि ये डिस्प्ले का लेआउट और इसकी शार्पनेस वाकई शानदार है। लेफ्ट साइड में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको मिल जाते हैं आपके कनेक्टेड डिवाइस की इंफॉर्मेशन। बीच में दो विजेट दिए गए हैं, एक है आपके क्लॉक का और एक आपके मीडिया का। और राइट साइड के अंदर आप जैसे कि देख सकते हैं आपको आपका फ्यूल इंफॉर्मेशन और व्हीकल डिटेल्स मिल जाती हैं। अगर आप डैशबोर्ड पे जाएं तो आप अपनी एवरेज स्पीड की डिटेल्स और फ्यूल इकोनॉमी भी देख सकते हैं। जब आप गाड़ी चलाना शुरू करेंगे तो जो आपकी एवरेज फ्यूल इकोनॉमी होगी वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी। तो इस तरीके से आप आसानी से home screen से ही अपनी फ्यूल Efficiency को मॉनिटर कर सकते हैं। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको क्विक सेटिंग्स मिल जाती हैं। सबसे लेफ्ट में आपको मिल जाता है एक फेवरेट्स का बटन, जो आप जिस भी सेटिंग के लिए चाहें उस पे सेट कर सकते हैं। अगर इसको हम माई इमेजेस पे सेट कर देते हैं तो वो मेन्यू यहाँ पे चेंज हो जाता है और एक टच में सीधा आपको माई इमेजेस पे ले जाएगा। फिर आता है आपकी पेयर्ड डिवाइसेस की इंफॉर्मेशन। अभी जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा फ़ोन पेयर्ड है तो वो आपको येलो में दिखाई दे रहा है। बाकी जो फ़ोन्स, अ, सिस्टम के साथ पेयर्ड रहेंगे उनकी इंफॉर्मेशन सीधी आपको यहाँ से मिल जाती है। नए फ़ोन को पेयर करने के लिए सिंपल सा तरीका है, यहाँ पे आप प्लस दबाइए और जो अवेलेबल ब्लूटूथ डिवाइसेस रहेंगे वो आपको इस साइट पे दिखाई देने लग जाएंगे। इसके बाद एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले भी इस गाड़ी में मिलता है, लेकिन उसकी डिटेल में हम थोड़े टाइम बाद जाएंगे। ये जो पूरी स्क्रीन है यहाँ से आप इसको थोड़ा बहुत कस्टमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन जो ओवरऑल लेआउट है वो यही रहेगा। चलिए एक बार इसकी सेटिंग्स में जाके देखते हैं। सबसे पहले आती है डिस्प्ले सेटिंग्स, जिसमें आप इसके कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन आपके पास एक और इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, वो है वॉलपेपर का। तो आप अपने पसंद का वॉलपेपर सेलेक्ट कर सकते हैं।
और जब आप इसके क्लॉक वाले मोड में जाते हैं तो वो वॉलपेपर आपको बैकग्राउंड में दिखाई देगा। इनफैक्ट आप चाहें तो अपने पसंद का वॉलपेपर भी यहाँ पे लगा सकते हैं। माई इमेजेस में जाइए और अपनी पेन ड्राइव कनेक्ट करके जो भी वॉलपेपर आपको सेट करना है वो वहाँ से सेट कर सकते हैं। तो जब भी आप क्लॉक वाले मोड में जाएंगे, डिस्प्ले को ऑफ करेंगे तो आपको अपना पर्सनल वॉलपेपर पीछे की तरफ दिखाई देगा। अगर ऊपर देखें तो आपको यहाँ पे क्विक सेटिंग्स मिल जाती हैं। सिस्टम की जो बीप आपको सुनाई दे रही है वो आप सीधा यहाँ से डायरेक्टली ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा क्लॉक को 24 आवर्स या 12 आवर्स में चेंज करना है, वाईफाई को ऑन ऑफ करना है, या फिर जो ब्राइटनेस है डिस्प्ले की उसको डे, नाइट या ऑटो पे सेट करना है, वो यहाँ से आराम से इस क्विक एक्सेस हब से हो जाता है। इसके अलावा सेटिंग्स में आपको एक और इंटरेस्टिंग ऑप्शन मिलता है, वो है वेलकम मैसेज का। अगर आपने सुना होगा जब, अ, गाड़ी को हमने स्टार्ट किया था, जो 360 डिग्री कैमरा एक थ्री डी व्यू दिखा रहा था, तब इसने एक पर्सनलाइज्ड मैसेज दिया था, वो था ये।
Welcome to CarDekho.
तो आप अपनी चाहें तो पसंद से कोई भी एक वेलकम मैसेज यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो जब भी आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी वो आपको वो पर्सनलाइज्ड मैसेज देगी। फाइनली अब अपन चलते हैं एंड्रॉयड ऑटो में। इस गाड़ी में आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों की सुविधा मिलती है, लेकिन वो वायरलेस नहीं है, वायर्ड ही है। लेकिन अब ये तो मानना ही पड़ेगा कि यहाँ पे डिस्प्ले और इसकी स्मूथनेस वाकई ही काफ़ी शानदार है। बहुत सारे सिस्टम्स हमने नए देखे हैं जिसमें एंड्रॉयड ऑटो थोड़ा लैग करता है, थोड़ा अटक के चलता है, लेकिन यहाँ पे नहीं। यहाँ पे ऑपरेशन वाकई ही बड़ा स्मूथ है। अगर गानों की भी बात करें हम तो यहाँ पे आपको स्पीकर सेटअप में मिलता है एक सिक्स स्पीकर सेटअप, चार स्पीकर्स हैं, दो ट्वीटर्स हैं और इस टॉप एंड वेरिएंट में आर्केमिस ट्यून के साथ आते हैं। तो भाई इसका जो साउंड एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी अच्छा है। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको, अ, टच कंट्रोल भी मिल जाते हैं, फिक्स बटन्स हैं, टच कंट्रोल्स हैं। तो गाड़ी चलाते हुए अगर आपको कुछ क्विकली ऑपरेशन करना है इसके स्क्रीन के साथ, किसी मेन्यू में जाना है, तो आप सीधा यहाँ से जा सकते हैं। आपको म्यूट का ऑप्शन, वॉल्यूम कम, वॉल्यूम ज़्यादा, home screen आने का ऑप्शन, कॉल्स पे जाने का ऑप्शन, जो कि जब एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टेड होता है तो एंड्रॉयड ऑटो की, अ, स्क्रीन पे चला जाता है, मीडिया का ऑप्शन जहाँ पे आप क्विकली अपना सोर्स सेलेक्ट कर सकते हैं, और वॉइस कमांड्स का ऑप्शन मिल जाता है। अब अगर वॉइस कमांड्स की बात करें,
Hi, what can I do for you?
Driving range,
Taking you to fuel economy screen.
जैसे कि आपने देखा कि ये जो वॉइस कमांड्स हैं वो आप फ़ोन को कंट्रोल करने के लिए, किसी को कॉल करने के लिए, अपनी मीडिया सेटिंग्स को चेंज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इस ड्राइविंग स्क्रीन पे भी आ सकते हैं जहाँ पे आपको ड्राइविंग रेंज, अपनी एवरेज फ्यूल इकोनॉमी मिल जाएगी।
लेकिन आप इन वॉइस कमांड्स के साथ इसके climate कंट्रोल को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ना ही आप कोई विंडो को ऊपर या नीचे कर पाएंगे जो कुछ हायर सेगमेंट की गाड़ियों में आता है। तो ये था Toyota Glanza का infotainment experience. आप और क्या जानना चाहेंगे इसके बारे में ज़रूर बताइए हमें नीचे कमेंट्स में, और कौन सी गाड़ी ऐसी है जिसके बारे में आप ये वीडियो देखना चाहेंगे वो भी हमें ज़रूर बताएं, ताकि अगला वीडियो हम उसी गाड़ी का लेके आएँ। Thank you so much for watching.